के लो पेहरे बच्चों स्वेडियो में में पढ़ने वादें ए ए फोर्स ऑन पैलल वाय करिंगनर दो तो इंफारेक्ट लेंट के पडल वायरे जिसके अंदर क्या हो रहा है कुछ current फ्लो कर रहा है और यह दुनों के अंदर पर फोर्स लगा रहा है तो हमको यहाँ पर बात करनी कि उस force का magnitude कितना होगा force की direction क्या होगी attractive होगी या repulse होगी सबसे पर कोशन तो हमार दिमाग में आने चाहिए कि भाई दो conductor है जिसके अंदर current फ्लो कर रहा है तो हम चैटर कौन सा पट रहे है इसका मतब्या है कि जब चब भी इसके अंदर से current फ्लो करेगा तो हम चैटर कौन सा पट रहे है तो ही कर्ण कर्ण तक करेंगे तो कहा जाएगा यह बोड के अंदर तो मतलब कि इसकी जो magnetic field है कि इदर वाले पॉइंट पर वो कहा लगए कि अंदर की तरफ इसको में क्रॉस से विरांदिया B1 ठीक है अब देखे यह जो current के रहे हैं यह magnetic field कर रहा है इतनी B1 और उस B1 magnetic field के कि इसकी वज़े से इसके उपन क्या लगी एक फोर्स अब भायू फोर्स की डारेक्शन क्या होगी सिंपल सब्सक्राइब का लेफन डूर्ट क्या बोलता है कि यह अगर आपको magnetic field करण की डारेक्शन तो यहां पर देखे आपको magnetic field कहा जा रहा है अंदर ही तरफ यह जा रह इसके उपर जो फोर्स लगेगी वो कहां पर लगेगी यहां पर इसको मैं नाम दे रहा हूं F21 बतलब क्या force on second due to first नौर्स इसके लिए देखो इसमें current flow कर रहा है उपर की तरफ यह वाला जो current ही यह तो अपनी magnetic field करेगा तो इसकी magnetic field कि इस तरफ देखेंगे तो कहां जाए कर रहा है कहां पर बाहर की डारेक्शन उस magnetic field को आपने कितना बोल जाए बीडू चलो अब बीटू कहा है जब यह आपका conductor का कवाच उसके उपर के लगेगा फोर्स कैसे निकाले यह लगा है यह क्या है आपका direction of magnetic field का है बाहर की तरफ यह लागे देखो मैंने बाहर की इसका मतलब क्या है कि जब भी दो conductor को हम लोगे पास में राखा रहा है अगर current flow कर रहा है same direction में F12 force on one you two second now F12 is equality कितना होगा हागको पता है force is equality कितना होगा ILB sin θΑ इलB sin θऑ इलB sin θऑ आए कितना होगा इस conductor में कितना current flow कर रहा है i1 ठीक है इसकी length कि इतनी है में इसकी लेंग कितनी है फिर यहां पर दें कि मैंने क्या पूट कर आप B2 क्यों पूट करना चाहिए तो यह जो आपका कंड़क्टर है पहला वाला है किसकी मैंनेटिक फील्ड में रखा हुआ है इसकी मैंनेटिक फील्ड में रखा हुआ है तो इसकी उपर जो फोर्स लगेगा किसकी वैसे लगेगा बीटू की वज़े से यहां पर हमने कितना रहे को आई वन एल बीटू साइट थीटा की तो थीटा क्यों होता आपका अंगर बिट्में आई एंगी आई एंगी आई तो उसको मैं यहा से हटा सकता हूं या वीटू की वैली क्या होगी हमको बताए कि वीटू किसकी वज़े से मागनेटिक फील्ड क्रेट हो हुँआ है यहां रेंटू की वज़े से और लिघ्वी तैकला की किसी भी जो more नहीं होती होती है कि मुण अपन 4π 2i upon r सिंपर r क्या होता है डिस्तर्स तो इधे की डिस्तर्स कितना है यहां पर सेप्रेशन कितना है r ठीक है i की जगा क्या है का i2 because magnetic field की इसकी विए से create होरी इसकी वज़े से यहां पर अपने कहा है i2 आप इस value को क्या थर पूट कर दो कहां पर इस equation के अदर f12 कितना हो गया बतावाट mu0 upon 4π 2 i1 और i2 3 हो जाए आपका i1 i2 upon में कितना आगे r into me kya रहा रहा आपका n sin 3 value l to 1 होगे l को हम क्या upon में l को हम क्या upon में upon में 3 होगा f12 upon में n is equal to mu0 upon में 4π 2 i1 upon i2 upon में kia r l को upon में क्यू लिए infinite length का wire infinite length थो क्या होगा l infinite force इस से बड़र तरिका है कि हम यहाँ पर क्या निकाले force per unit length एक unit length के उपर कितना force लग रहा है तो वह निकाला unit length के उपर लगने आपका force कितना होजाएग 2 i1 i2 upon में यह तो बात वही कि इसके उपर क्या फोर्स लगा है अगर हम थोड़ा से इसको रिवर्स कर देना अगर मुझे इसके उपर फोर्स निताल गाए तो मैं यहाँ पर क्या लिख होगा इसका प्रणड इसका आए किसकी फीलमें रखा ही है यहां कि आज आईक बिस टेटाए बिस बेसे बताना इतने हों कि में अपर और फॉर्णवल्ड है थो इंट्नु में कितना आ गया आए आपका इंट्व और अगया इंट्नुमें इसका वंदर क्या है कि F12 और F21 बहुनों का magnitude क्या आने वाल है बराबर पर unit length की बात कर रहे है इसके अंदर जो कर रहा है इसके अंदर जो current है वो कहाँ चलेगा आपका अब बताओ मैं वो फोर्स के लिए क्या सीन होगा यहां पर उसको समस्थ देखना ध्यान से लिए अभी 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 है रिपल्सिव होगी और एंड में थे लोगा बनाएंगी जो देखेंगा आपकी अट्रेक्टिव थी या रिपल्सिव थी उसको चाचने के लिए तो चाहि आपकी अबार की तरफ है रहा दो कहार देखु कहा जारा थे ऑफार दिक तरफ तर ओ Worst आ झाले अपकी आपकी आपकी वंतो भार की तरफ के तरफ बात करने चला इसके उपर देखें कि मेंटिक फिल यह जा रही है अंदर की तरफ करंट जा रहा है मीचे की तरफ फोर्स कहां गई इस तरफ आप आप देख सकते हैं कि दोनों फोर्स क्या और यह दोनों के आपकी रिपल्सिव रेचर किये और पहले वाले कि इसमें कि साहरत ह अगला कि आपम है हमारी लिपल्सिव चयों न यहां- θα रख तर astronomy और यहांपर ममतला है ना ठीक है, simple, now, यहां पर हम इसको कनेक्टा देते हैं बैट्री से, यह लगा ही बैट्री, एक real state लगा दिया, current वह रोग करने की लिए, ठीक है, और इसको यहां कनेक्ट कर दिया, यह आओ गदेगा आपका positive negative, अब देखें, जब यहां पर कोई current नहीं है, तो जब यहां पर कोई फोर्स नहीं राता खोगा कोई एफ्ट नहीं होगा , तो स्प्रिंग के आपकी फ्री इंदर कहां पर इन दीब है , जैसे ही मैं इसको अन करता हू इस संटीक को में क्या करता हो , अब यहांद करता हू एक की लगागी शीच ओफ तक है , बढळ जैसे इसको अन करोंगा इसके अंदर क्या होगा? Current Flow वेखा? अब जब इसके अंदर Current Flow आ रहा है तो इसके अंदर ओर इसके अंदर ठीक है? जो आपका जो सर्पिलर लूप के ना? जो sprin के अंदर एक लूप के अंदर जिस सब्सक्राइशन में करेंट होगा? घूंग कर दूसरी लूप में भी क्या हो और 20 हो चाहिए उपर आप जैसे ही यह इस लिक्विट से उपर कहाएं कि या फिर धिर guitari उपर ये और यह उपर नीचे ऐसे आना कि रहेगी तो आपको आपको समझ में आपको पूरा डेविशन बड़ा ही सिंपल सा डेविशन है करको बड़ा है यहां पर बचे बहुत कंते हैं तो इसको अप्लेओ नहीं करना ठीक है यहां तक बने नहीं कि बहुत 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 शुक्रीया जाहिन जयवार